किसा है करिबन इस डारेट शेलिंग इंडर्स्री से मैं दस साल से जुड़ा हूँ और मैंने मेरे लाइफ में काभी सारा स्ट्रगल भी देखा हुआ है और सबसे बड़े इंपोर्टन चीज अगर मैं बताओं तो आज हिंडूस्तानियों में जो बेरोजगारी का जो सबसे बड़ा सब्जेक्टा चल रहा है और मैं प्रैक्टिकल बात बता दूँ कि मैं दस साल से जुड़ा हूँ लेकिन इस डायरेट चलिंग इंडर्स्री की वज़े से आज मेरे जीवन के सारे सपने पुरे हो चुके है और जिसके लिए कभी मुझे जो है अपने माबाब को को पोसने की जुरूरत नहीं पड़ी अपने दोस्तों को या फिर मेरी पड़ाई लिखाई को या फिर मेरा फाइनेंशिल बैग्राउंड सिर्फ लगातार लगन से अगर सही दिशा से हम लगे रहे तो हंडेट परसेंट इस डायरेक्सिलिंग इंडस्री में हम लगपदी नहीं करोड़बदी बन सकते का सपना एक होता है, फाइनेंशिल फ्रीडम मिले, टाइम फ्रीडम मिले, और सबसे बड़ी चीज हो सेक्यूरिटी, आज मैं आप लोगों को बता दूं कि आज उमर मेरे 38 साल है, और इस इंडस्री से अगर मैं देखो, तो एक रुपिय अपनी जेब से ना लगाते हुए, मैं सो क्रोड से ज़ादा का टर्नोर मेंने किया हुआ है, और मेरे घर परिवार में 50 क्रोड कलस की इंकम आचुकी है, घर है मेरे पास में farm, एक नी चार-चार गाडियां है, आज हर महने की इंकम मेरे 5 लाग कलस की आती है, और मुझे कितना आए इंस जार है क्लिक है, और और उसी वज़े से जो है लाखो रुपियों की इंकम आती है मैं तो कहूंगा कि सारे हिंदुस्तानियों से जो आज युवा बेरुजगार है वो इस डारेक्ट सिलिंग इंडस्ट्री के बारे में सिंसिरली सोचे कि सबसे बड़ी इंपॉर्ड़न चीज होती है कि जब तक हम समझने के लिए तैयार है सीखने के लिए तैयार नहीं होंगे क्योंकि यहाँ पर आपकी जेब से कोई कूझी नहीं लगने वाली है सिर्फ आपकी सोच को परिवर्तन करना है और अपनी जिन्दगी को और अपने घर परिवार किया और अपने सबसे बड़ी चीज है माबाप के सपने हम इस इंडस्री से पूरे कर सकते है और आज डायरेक्ट सिलिंग इंडस्री का जो पांच वा अवाड यहां पर इंपोर्ट ही देना चाहता हूं और मैं यकीन के साथ में बात बूलना चाहूंगा कि अपने हिंदुस्तान में आने वाले समय में डायरेक्ट सिलिंग इंडस्री का बहुत बड़ा इतिहास होने वाला है और उसमें इंपोर्ट ट्रेनर्स प्राइवेट लिमिटेर का एक बहुत बड़ मैंने चाहा तब मुझे मिला उन्होंने मुझे को गाइड किया और मैं आज तक यहां पर हूँ और मैं जिस सिस्टम में हूँ वो सिस्टम आएमसी विजनेस जो है यकिन मानो पांट साल पहले मेरे जिंदगी जीरो थी और पांट साल के बाद में आज मैं अगर सोचू जो स मैं पा सकता हूँ परिवार खुश है बच्चे खुश है लेकिन यहां पर ही मैं नहीं रुका हूँ आने वाले समय में इस डारिक सेलिंग इंडस्ट्री जो है बहुत बड़ा इधियास अपने हिंदुस्तान में रचने वाली है और उसके लिए जो है अब पेसा माध्यम न मेरी कमपनी के मैनेजिंग डिरेक्टर और चेर्मन्स जिनकी वज़े से मैं आज यहां पर हूँ मैं उनको वन्स अगेंड थैंक यू वेरी मच धन्यवाद अदा करता हूँ थैंक यू फेरी मच